हलो फ्रेंट्स मेरा नाम दुर्गेश है और आप देख रहे हैं Learn Code with दुर्गेश YouTube चैनल और आज हम इस वीडियो में कुछ important tags JSP के देखेंगे जिसकी help से हम लोग JSP के अंदर Java का code लिखने की कोसिस करेंगे और हम लोग इन tags की help से Java का code JSP पेज के अंदर लिख सकते हैं तो वही कुछ important tags आज हम लोग देखेंगे और हम लोग tags अभी से start इसलिए कर दिये हैं जिससे कि हम लोग JSP के साथ operations perform करना सीख जाएं और देरे देरे बाद में हम लोग क्या करेंगे हम लोग और भी topics कबर करेंग क्योंकि हम लोग JSP के साथ काम करना सीख जाएं क्योंकि जितना हम लोग JSP के साथ काम करेंगे उतना ही हम लोग JSP में comfortable होंगे और trust मानिए JSP एक बहुत ही आसान technology है websites को बनाने के लिए as compared to servlet ठीके वरें तो चलिए start करते हैं तो अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लीजिए notification icon को click कर जिए जिससे की latest daily awesome videos आपको मिलने हैं तो चलिए friends start करते हैं और हम लोग देखते हैं कि हम लोग देखते हैं कौन-कौन से important tag है जो JSP में मिले हुए और हम काम कर पाएंगे तो friends सबसे पहला जो tag है वो tag हमारा declarative tag यहां पर आप देख सकते हैं उस tag का कहना म या फिर इसको हम लोग declaration tag भी बोलते हैं declaration tag या declarative tag इस tag की help से हम लोग कर क्या पाएंगे इस tag की help से हम लोग अपने पूरे page में variables और methods को declare कर सकते हैं जैसा कि हम लोग को यहां पे दिख रहा है यहां पे सबसे पहले हम लोग को declarative tag लिखने के लिए हमको क्या लगाना पड़ पड़ेगा उसके बाद हमें percentage का sign लगाना पड़ेगा और यह एक्स एक्समलेटरी मार्क लगाना पड़ेगा इस यह tag की opening है हम पहले tag open कर देंगे फिर tag को क्या कर देंगे close कर देंगे close कर देंगे पूरे page में जैसे हम लोग इस tag को लगाएंगे अब इसके अंदर हम लोग क्या कर पाएंगे दो चीज़ declare कर पाएंगे एक variables को declare कर सकते हैं और दूसरा methods को declare कर सकते हैं इसको मैं और अच्छे समझाता हूँ फिर मैं आपको example भी दूँगा let us suppose आपने एक GSP page बनाया है अब GSP page आपने जो बनाया है इसके अंदर आप बहुत सारी चीज़े लिख सकत हो इसके अंदर आप HTML लिख सकते हो CSS लिख सकते हो तो suppose हमने body tag लिखा और इसके अंदर इसको मैंने close कर दिया और इसके अंदर हम लोग इसके अंदर आ गए और हम लोग इसके अंदर सपोस लिख रहे हैं H1 tag H1 tag और मैं लिख दिया this is heading अब यह simple है जैसे आप इस page को चलाओ आपको यहां पर heading tag में this is heading प्रिंट हो जाएगी अपको यहां पर एक variable declare करना है Java का जो उस variable को आप पूरे page के अंदर उसकरना चाहते हो तो आप क्यूंकि आप डारेक्ट ऐसे लिख दोगे तो दिक्कत हो जाएगी अगर आप यहां पर ऐसे लिख दोगे integer a is equal to 5 तो यह तो किक्लेरिशन टाएगा कुछ ऐसा डिक्लेशन टोफेट करना पड़ेगा और डिक्लेशन को फिर क्लो आपको हमें क्लूस कर देना का सिंपक अब हम लोग चैसके अन्दर अपनेक्त को सम्प्ली डिट्ये अरशित और जिस तरह हम ब्रिएबल को डिकलेट कर सकते हैं वैसा ही विए call कर सकते हैं तो चले हम लोग example देखते हैं कि actually मैं इसको कैसे करेंगे अपने practically अपने GSP page में तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ इसको clear कर देता हूँ और हम लोग चलते हैं अपने NetBeans IDE में तो हमारे यहां पर NetBeans IDE open है और हम लोग क्या करते हैं मेरे पास एक project है YouTube JSP अगर आपको यहां पर JSP नहीं मिलेगा तो आप अधर में जाके JSP सर्च कर लिए यहां पर अधर पर क्लिक करिएगा और आप filter में simply type करेगा JSP तो आपको यहां पर JSP मिल जाएगा इसको next कर दिएगा यह आप से पुझेगा file का नाम तो मैं ऐसे कहता हूं first और आपको NetBeans में अगर आप हो तो आपको .JSP अलग से नहीं लगाना है क्योंकि यह अपने आप लगा देगा अगर आप यहां पर देखें created रड़ी हो जाएगा और JSP पेज रड़ी हो जाएगा तो simply आपको यहां पर देखे HTML का कुछ पेज दिख रहा है HTML का कुछ देखे HTML टैग है है बॉड़ी टैग है HTML देख रहा है यहां यहां पर देखो तो first.JSP यहां पर देखे मारा प्रोजेक्ट रन हो गया अगर हमें पेज चलाना है तो हमें क्या करना होगा अपने URL box में यहां पर अपने website के बाद अपने page का नाम लिखना होगा तो हमें यहां पर लिखेंगे first.JSP और enter कर देगे तो यहां पर JSP का पूरा content जैसा ही आपने first.JSP लिखा न सर्वर को request के उस page के लिए और पेज का content यहां पर लूड हो गया तो basically page का content लूड हो गया यहां पर सिफ HTML लूड हो जावा सर्वर पे ही चल चुका है यहां पर देखें hello world प्रिंट हो और यह hello world हमारा प्रिंट हो है हमारे page से यहां से अगर हम यहां पर लिख देते हैं first.JSP page first.JSP page तो अगर हम इसको save करेंगे और आके यहां पर refresh करेंगे तो देखें first.JSP page प्रिंट हो जाएगा यहां इसका मतलब इस page की content चल रहा है और यह basically क्या है हमारा HTML है आप देख सकते हैं यह HTML का tag लेगा अब हम देखते हैं कि इसके अंदर इस page के अंदर हम Java का variable और method कैसे declare कर सकते हैं तो let us suppose आपको इसके variable declare करने है तो आपको यूज़ करना है expression tag या फिर अगर आपको variable declare करने है तो आपको यूज़ करना है declarative tag कौन सा tag declarative tag यूज़ करना है और इस tag की opening closing आप कुछ ऐसे करेंगे और हम इसको close कर देंगे तो देखें हमारा tag open हो गया close गया अब इसके अंदर हम Java का कोई variable और method declare कर देते हैं तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर दो variables declare करूंगा और उनको sum करने के लिए method declare करूंगा देखें हम क्या लिखेंगे integer a is equal to 50 integer b is equal to 10 इसे तरह आप कोई भी variable declare कर सकते हैं आप even string का variable declare कर सकते है name is equal to हमने का tag soft India अब क्या कर सकते हैं इस सारे variables को आप इसके नीचे यूज़ कर सकते हैं page में कहीं भी अगर आपको method बनाना है तो आप लिख दिए public method पूरा यहां पर लिख दिजिए और मैं कहूंगा यह return करेंगा integer और इसका नाम है do sum और simple यह इन दोनों variable का sum करेगा और मुझे return कर देगा तो चलिए coding कर देते हैं हम लोग मैं यहां से कहा करूंगा return a plus b simple और आपने text को format कर दीजिए format करने के लिए अल्ट शिफ्ट f नेट बीज एक और function बना देते हैं method बना देते हैं public जो return करेगा string और हमने का reverse हमारे नाम को यह reverse कर देगा तो हम लोग reverse करके भी return करा देते हैं तो reverse करने के लिए मैं कुछ logic नहीं लगाऊंगा मैं string buffer का object बना string buffer और अपना जो ने में मैं इसको buffer को पास कर दूँगा simply उसके बाद क्या करूंगा देखे हम रेटन कर दूँगा यहां से ब्यार डॉट रिवर्स डॉट टू स्ट्रिंग सिंपल तो हमारा रिवर्स यहां पर मिल जाएगा और बैसके लिए हमने क्या किया है हमने मैं तीन वेरियेबल्स बनाएं ए बी और दो मैंने मैथर्स बनाएं मतलब मैंने यहां सिंपली declaration tag की हल्प से इनको लिख दिया अपनों क्या कर सकते हैं इन मैथर्स को call कर सकते हैं जब आपको जरत होगी तो call आप डारेक्टली यहां पर अगर ऐसे कर दोगे तो दिक्कत हो जाएगी अगर आप यहां लिख दोगे out.println तो यह तो वहिया हमारा इसको कैसे हम लोग use करेंगे और वह किसलिए useful है मारा तो next tag हम लोग देखते हैं मेरे पास यहां पर next tag है scriptlet tag scriptlet tag scripting करने के लिए that means java code को लिखने के लिए कोई भी java code that means processing logic लिखने के लिए actually इस code के अंदर जो भी आप लिखोगे stack के अंदर वो tag जाएगा service method के अंदर जो आप पहले server rate में लिखते थे तो बिसके लिए हम यहां पर कोई भी code लिख सकते हैं service के अंदर जो मुझे लिखना होता था that means हमें print करना है कोई यहां से response generate करना है तो इसके अंदर हम लिख सकते हैं और scripted tag दिखें simply आपको less than percentage लगाना है percentage greater than से इसको close करना है चले देखते हैं और देखते हैं क्या use है तो हम लोग यहां पर आएंगे और print करने के लिए कोई भी Java का code लिखने के लिए मैं क्या करूँगा scripted tag लगा दूँगा simply ऐसे और हम इसके अंदर अपनी सारी processing logic लिख सकते हैं अगर हम मुझे print करना है तो मैं out.println out.println और मैं क्या करूँगा यहां पर print कर दूँगा a को that means variable है out.println और मैं यहां पर print कर दूँगा b को अब आप लोग सोच रहेंगे यह out कहां से आया तो क्योंकि out हम लोग servlet में क्या करते थे servlet में अलग से variable को बनाते थे और response.get writer use करते थे लेकिन jsb में out आपको बनाना नहीं यह implicit object है यह आपको मिल गया है आउट variable में यह jsb writer का object है exactly same as print writer यह आपको free में मिला हुआ आप इस scriptlet tag के अंदर इसे use कर सकते हो response को generate करने के लिए तो मैंने response को generate करने के लिए इसको use किया अब हम लोग क्या करते हैं अपने page को refresh करते हैं और देखते हैं देखे 5 a की value 50 और b की value 10 print हो गई है अगर आप चाहते हो कि वह यह अलग अलग लाइन में print हो तो आप क्या करो इन दोनों के बीच में out.println और आप एक BR लगा तो अभी हम लोग इससे भी आसान तरीका सीखेंगे print करने के लिए बढ़ अभी आप देखिए scriptlet tag का अब लोग क्या करने जा रहे हैं अपने methods को भी call करने जा रहे हैं सबसे पहले मैं do sum को call करूंगा और फिर मैं call करूंगा अपने reverse वाले method को तो मैं लिखूंगा out.println और हम यहां पर call करेंगे do sum तो यह करना क्या चाहिए यह यहां से क्या करेगा function को को आपके call कर लेगा और a b का sum कर देगा देखेगा 60 इसने क्या दिया 60 that means a b का sum कर दिया तो मैं simply क्या करता हूं एक line इसके नीचे और print कर देता हूं b r तो होगा क्या पहले a print होगा फिर line चेंज होगी b print होगा line चेंज होगी do sum होगा line change होगी और आप क्या कर सकते हो यह simply Java मतलब आप यहां पर string लगा सकते हो sum is और हम यहां पर देखे sum is 60 50 plus 1060 अब हम लोग क्या कर सकते हैं अपना दूसरा method भी call कर सकते हैं तो मैं simply एक b r लगाऊंगा और मैं फिर से यहां पर out.println करूंगा और अपना reverse वाला method कॉल करूंगा जो की नाम क्या करेगा reverse करके print कर देगा और मैं करता हूं पेज को refresh करता हूं तो दीखे टेक्स of india का यह उल्टा प्रिंट हो गया that means हो क्या रहा है कि जो हम टेक्स लगाएं उसमें हम लोग जावा लिख पा रहे हैं तो यह बहुत अच्छी बात है आप simply designing करते जाए जहां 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 आपको जावा की जुरुत पड़े या variables declare कर दिए with the help of declaration tag और जावा का पूरा code लिख दीजिए service के अंदर जो आप code लिख रहे थे वह आप लिख जिए scripted tag के अंदर next जो important tag है वो कौन सा tag है हम लोग देखते हैं तो next हमारे पास important tag है expression tag यह basically क्या होता है expression tag चीजों को print करने के लिए होता है आपके browser पे यह response rate करने के लिए आप क्या करेंगे अगर यह वाला symbol लगाएंगे और percentage equal to लिखेंगे और यहां जो statement लिखेंगे वो print हो जाएगा simply तो simply आप h1 सबसे पहले लिख दीजिए उसके बाद आपको जो text लिखना है आप लिख दीजिए sum is और फिर आप यहां पर अगर आपको sum print करना है तो simply आप आप आउट.print लिख सकते हो scripted tag के अंदर बस इसी का alternative है जैसे आप क्या कर सकते हो यहां पर लगा सकते हो expression tag भी लगा सकते हो दिखेंगे expression tag मैंने कैसे लगाया less than percentage equal to और फिर मैं यहां पर अपना variable print कर दूँगा a print कर दूँगा तो a की value print हो जाएगी और अगर मैं यहां पर call कर लेता हूँ do sum तो यह do sum जो value return करेगा वो value यहां पर अपने आप आएगी और print हो जाएगी तो चले हम लोग देखते हैं इसको चलाते हैं और हम लोग देखते हैं कि कैसे हम लोग को output यहां पर generator देखिए sum is 60 इसका मतलब 60 कहां से आया expression tag ने क्या गया 60 को solve कर दिया है simple आ गया फ्रिंट समझ में तो expression tag की help से हम कोई value प्रिंट कर सकते हैं अब यह किसी type की value है यह अपने आप typecast हो जाएगी string में मतलब convert हो जाएगी string में अगर आप यहां integer भी देते तो यहां पर देखिए मैं देता हूँ अगर आप यहां integer देंगे expression tag के अंदर तो integer आ जाएगा तो अगर मैं integer देता हूँ तो यहां पर integer आ जाएगा देखिए अगर मैंने दिया है तो अपने आप से वह string में convert हो जाएगा और यहां पर 50 प्रिंट हो जाएगा इसका मतलब होता है मैं expression tag में कोई भी value प्रिंट कर स सकता हूँ तो यहां पर नेम प्रिंट हो जाएगा टेक्स अफ इंडिया इसका मतलब होता JSP बहुत बढ़िया टेक्नलोजी है मतलब कि आप normal HTML लिख सकते हो और HTML में जब आपको जरूरत पड़े तो आपको variable declare कर सकते हो with that declaration tag आप request को process कर सकते हो processing logic के help से scripted tag के अंदर और च आपका एक color क्या हो जाएगा देखे color आपका राइड हो जाएगा even आप यहां पर background वगएरा भी लगा सकते हो let us suppose हमने का style background इस इक्वाल टू और हम refresh करते हैं तो आप देखोगे कि यहां पर background अप्लाएग इसका मलब बता JSP के अंदर आप सारे normal चीज़े कर सकते हो साथी साथ में आप क्या कर सकते हो आप Java का code भी लिख सकते हो तो इस वीडियो में हम लोग ने mostly 3 important tag के बारे में पढ़ा और अगर आप यह tag अच्छे जावा का पूरा code लिख सकते हो जो आप JSP के अंदर रिक्वेस्ट से data fetch कर सकते हो सम कर सकते हो उसको प्रिंट वगर दिखा सकते हो तो चले फ्रेंड्स अगर आप कोई वीडियो अच्छे लेगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइक करिए शेर करिए थैं थैंक यू फर रुचिंग इस वीडियो बाई बाई